Hello everyone, this is Shubham Grover and welcome back to SSC Abhinay Maths. भाई कैसे हैं सभी स्टूडेंट्स? आ जाइए जल्दी से सेशन के अंदर और मिलकर सभी स्टूडेंट्स एक बारी शेयर भी कर दीजिएगा क्लास को, ताकि अपनी क्लास सभी तक बहुत अच्छे से पहुंच जाए। सभी को राधे राधे, जय श्री कृष्णा, हर हर महादेव मेरी तरफ से सभी प्यारे स्टूडेंट्स को गुड मॉर्निंग जी, गुड मॉर्निंग सभी को गुड मॉर्निंग। आज हम लोगों ने कौन कौन सी करंट अफेयर पढ़नी, भाई हम लोगों को दो दिन की करंट अफेयर जो है वो अपनी कवर यहाँ पे इस क्लास के अंदर करनी है। तो आर यू रेडी गाइस? चलें क्लास की तरफ। नमस्ते जी, नमस्ते जी प्रीतम जी, नमस्ते सभी को, नमस्ते, प्रणाम शिव, प्रणाम प्रदीप, सभी को प्रणाम मेरी तरफ से। चले तो गुड मॉर्निंग अख्तर। चलें भाई क्लास को स्टार्ट करें, अपनी आगाज करें। पहला क्वेश्चन आप लोगों की स्क्रीन पर ये रहा। आप लोगों ने ये वाली अपडेट मेरे से पहले भी ले ली होगी अगर आप लोग कनेक्टेड हैं तो, अदरवाइज नहीं तो आप यहाँ पे लेंगे। क्या कहता है आप लोगों से कि किस केंद्र शासित प्रदेश ने ओला, उबर और रैपिडो बाइक टैक्सीज पर प्रतिबंध लगा दिया है? मतलब क्या है कि ये टैक्सीज अब चलेंगी नहीं। जैसे कि हम लोगों को कहीं जाना होता तो भाई सिंगल पर्सन को जाना है, रैपिडो कर ली, है ना, अदरवाइज फैमिली को जाना तो टैक्सीज कर ली, उबर ओला टैक्सीज वगैरह हम लोगों ने कर ली। बट अब क्या है, अब जो है ये बैन कर दिया गया है, या फिर बैन धीरे धीरे ये जो है चीजें वे हो रही हैं। भाई प्रीतम क्या हो गया? हाँ अच्छा, थंबनेल पर रिंग लगा दी मेरी, रिंग नहीं है भाई, ध्यान से देखो उसको, वर्ल्ड के बारे में बता रहा है वो, ठीक है। थंबनेल तो दिल्ली, बहुत ही सुंदर दिल्ली, यानी कि दिल वालों वाली दिल्ली, जी हाँ वही दिल्ली, उसके अंदर क्या किया गया है, इसके अंदर आप लोगों का बैन कर दिया गया है इन सभी ट्रांसपोर्ट्स को, ठीक है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, दिल्ली। अब गाइस क्यों किया गया है और किसके द्वारा किया गया है, ये जो ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट है, है ना, उसके द्वारा करा गया है। किसके द्वारा किया गया भाई, ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट द्वारा। बाय लिखोगे ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट, ठीक है। उसके बाद आप लोगों से पूछ लिया जाए कि क्यों किया गया व किसके तहत किया गया, तो लिखेंगे अंडर एक्ट 1988 और कौन सा, under motor vehicle act, under motor vehicle act, motor vehicle act 1988, इसके तहत किया गया कि कंपनी क्या कर रही थी, company companies are violating the rules, यानी कंपनी जो है वो रूल्स को, रेगुलेशंस को फॉलो नहीं कर रही थी। और इसके तहत ये भी है, जब आप किसी टू व्हीलर को क्या करते हो, चलाते हो, किसी व्यवसायिक काम के अंदर लेते हो, तो उसका एक कमर्शियल लाइसेंस बनता है। ये इन कंपनीज के पास अपना लाइसेंस नहीं था, क्योंकि आप लोग देखते हो पर्सनली सब क्या कर रहे हैं, अपने ही व्हीकल्स को यूज कर रहे हैं, तो उनके पास कमर्शियल व्हीकल यानी कि कमर्शियल लाइसेंस नहीं है। इसके तहत क्या हो रहा है, इसको बैन किया जा रहा है। और जो ओला ओला, ऊबर, रैपिडो वाले जो ड्राइवर्स हैं वो भी ट्रैफिक्स के रूल्स को क्या कर रहे हैं भाई, ब्रेक कर रहे हैं। इसलिए क्या हुआ है, इसलिए ये जो वर्क है और ये जो काम है ये है सामने आया है कि भाई क्या कर दो, बंद कर दो। इसके बंद कर जाने के कारण बहुत सारे लोगों को तकलीफ होने लग जाएगी। ठीक है भाई, तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, दिल्ली। ठीक है भाई, हाँ, कॉमर्शियल यूज के लिए लाइसेंस की आवश्यकता होती है और इनके पास नहीं है, क्योंकि अपने पर्सनल व्हीकल्स को ही लोग क्या कर रहे हैं, इस्तेमाल कर रहे हैं। ये क्वेश्चन बड़ा मजेदार है। दूसरा वाला क्या कहता है आप लोगों से, कहता है आप लोगों को कि after Biden visit to Ukraine, Russia announce suspension of nuclear pact with US, name it. कहते हैं देखो अभी क्या था, बिडेन ने क्या करा, अजय बंगा को क्या बनाया, नॉमिनेट करा और प्रेसिडेंट बना दिया किसका, वर्ल्ड बैंक का। फिर बिडेन क्या करते हैं, बिडेन उससे पहले जाते हैं यूक्रेन, है ना, आप सभी जब वाकिफ हो अच्छे से यूक्रेन और रशिया के युद्ध से, जो कि एक साल हो गया कंप्लीट पूरा, 24 फरवरी 2022 से यह युद्ध स्टार्ट होता है। तो रशिया को लगा बुरा, क्योंकि बिडेन के साथ इनकी क्या थी, यानी कि यूएस के साथ इनकी अपनी न्यूक्लियर वेपन्स की एक पैक्ट था जो कि साइन हुआ था 2010 के अंदर। अब ये क्या कहते हैं, उन्होंने सस्पेंड कर दिया कि अब हम आपको कोई भी ऐसी हथियारों वाली जो वेपन्स होते हैं, न्यूक्लियर वेपन्स, वो सप्लाई नहीं करेंगे। रशिया ने क्या कर दिया, व्लादिमीर पुतिन जो थे उन्होंने इनकार कर दिया। तो अब का क्या होता है, यूक्रेन जाते हैं, यानी कि कीवी जाते हैं कौन भाई, बिडेन। अब क्यों जाते हैं, क्योंकि यहाँ पर होने वाले हैं इलेक्शंस। अब जो इलेक्शंस होने वाले हैं, इलेक्शन से क्या होगा गाइस, अपने आप को स्ट्रॉन्ग दिखाने के लिए बिडेन जो यूक्रेन पहुंचते हैं, कहते हैं हम आपकी आर्थिक यानी कि फाइनेंशियल और न्यूक्लियर, कहने का मतलब क्या है, वेपन से, हथियारों से मदद करेंगे। तो कहने का मतलब क्या है, कहा हम आप लोगों को आर्थिक मदद देंगे, ठीक। दूसरा क्या कहा, हम आप लोगों को हथियारों की मदद देंगे यानी कि वेपन्स प्रोवाइड करेंगे। अब ये कहने का मतलब क्या है भाई, सभी नेता देश के ऐसे ही हैं, है ना, जहां अपना मतलब पड़ा वहां हेल्प कर देते हैं, उसके बाद नहीं करते हैं, है ना, एज यू ऑल नो। तो क्या होता है, अपने आप को स्ट्रॉन्ग दिखाने के लिए, क्या करने के लिए, अपने आप को स्ट्रॉन्ग दिखाने के लिए ये जाते हैं। अब इनको क्या पता था ये स्ट्रॉन्ग दिखाने के लिए जाएंगे और रशिया इनसे क्या हो जाएगा, खफा हो जाएगा। तो बताएंगे जरा, इस जो न्यूक्लियर पैक्ट था उसका नाम क्या था, जो कि 2010 के अंदर साइन किया गया था साउथ अफ्रीका के अंदर। ठीक है भाई, बताओ बताओ। मैम ऑप्शन नहीं दिख रहा, अरे यार मैं ऑप्शन के आगे खड़ी होगी, सॉरी यार, सॉरी, I am so sorry. बताइए क्या इसका आंसर, दीजिए आंसर क्या हो जाएगा।
अच्छा आपकी मैथ्स अच्छी नहीं है रिंकी? अरे रिंकी परेशान मत हो, अब देखो जितना पढ़ लिया ना उसको रिवीजन करो, ठीक है। तो आंसर बताओ भाई, सी आंसर आया मेरे पास, न्यू स्टार्ट, बिल्कुल सही है, स्टार्ट नहीं है गाइस, न्यू स्टार्ट जो है वो बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब आप लोगों को मैंने समझा तो दिया इसके अंदर क्या था, आप लोगों को अच्छे से समझ आ जाएगा। अब यूक्रेन और रशिया का युद्ध अभी भी लगा हुआ है, आप लोगों को पता ही है। तो 24 फरवरी को 2022 को ये क्या होता है गाइस, शुरू होता है, यानी कि इसकी शुरुआत होती है। तो आप लोग देख रहे हो पूरा एक साल जो है वह हो चुका है इस युद्ध को, ठीक है। नहीं नहीं नहीं, क्या है, न्यू स्टार्ट था इसका नाम। क्लियर भाई? चलो आगे चलते हैं, 2025 में खत्म हो जाएगी कंप्लीट तरीके से, ठीक है। उसके बाद कोई भी ऐसी हेल्प जो है वो नहीं करेगा देश इसकी, ठीक है। चलो आगे चलते हैं। अगला सवाल क्या कहता है, ये भी क्वेश्चन बड़ा तगड़ा है। कहता है किस अदालत ने आर्टिफिशियल इंटेलिजेंसी का उपयोग करके पहली बार अपनी सुनवाई को लाइव जो है वो क्या कर दिया, ट्रांसपिरेशन जो है वह लॉन्च कर दिया। अब क्या होगा, हम जानते हैं कि केस लड़े जाते हैं, है ना, हमें नहीं पता कि क्या हो रहा है अंदर, हमें तो बस आखिरी फैसला जो है वो सुनाई देता है कि ये केस जो है वो कोर्ट में गया था, इस कोर्ट में गया था, उस कोर्ट में गया था। जब तक आप प्रेजेंट नहीं होगे आपको नहीं पता चलेगा कि वार्तालाप जो है वो जो बहस है वो क्या हुई है जज और वकीलों के बीच में, है ना, अपने ही किसको बचाने के लिए, जो उनके कौन होते हैं <clears throat> गवाह, गवाह तो नहीं बोलेंगे उसको, जो मुजरिम होता है और जो प्रोटेक्टर यानी कि एक सही साइड होता है वो। तो कौन सी ऐसी अदालत है जिसने आर्टिफिशियल इंटेलिजेंसी का उपयोग करके भाई अपनी जो, जैसे कि हम लोग लाइव क्लास ले रहे हैं, है ना, ऐसे ही क्या होगी उनको, हम लोगों को क्या होगी वो जो बहस है वकीलों और जज के बीच में वह दिखाई देगी, या फिर दो वकीलों के बीच में जो बहस है वह दिखाई देगी। तो इससे हेल्प क्या होगा, जो लॉ स्कूल है, है ना, जो क्या है लॉ स्कूल है, उसके जो स्टूडेंट्स हैं सबसे ज्यादा हेल्प जो है उनको मिलेगी कि भाई किस प्रकार से केस के बारे में लड़ा जाता है, किस प्रकार से केस के बारे में सुना जाता है, वह बहस की जाती है। नमस्ते जी, नमस्ते देवरिया वालों, नमस्ते, ठीक है। उसके बाद अब अगर हम बात करते हैं कौन सी कोर्ट ने करा, दिल्ली हाई कोर्ट ने, बॉम्बे हाई कोर्ट ने, पटना हाई कोर्ट ने या फिर सुप्रीम कोर्ट ने ये डिसीजन जो है वे लिया है। बहुत ही सुंदर, सुप्रीम कोर्ट द्वारा यह डिसीजन जो है वे लिया गया है। और पहली सुनवाई गाइस बीजेपी की ही होगी, बीजेपी वर्सेस बीजेपी, यानी कि बीजेपी के ही कुछ मुद्दे हैं उनके बारे में होगी। और ये जो पहली वीडियो है, सबसे पहले जो वकील है उनके और जो सुप्रीम कोर्ट की ही साइट है यानी कि वेबसाइट है वहां पर अपलोड कर दी जाएगी। यह एक ट्रायल के रूप में है, बट आने वाले समय पर यह लागू कर दिया जाएगा। तो पहली जो वीडियो है आप लोग को मिलेगी वो कहाँ मिलेगी, सुप्रीम कोर्ट के ही वेबसाइट पे मिलेगी।
ठीक, समझ गए आप सभी, बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है। अब इस क्वेश्चन से मुझे बताइएगा जरा कि कौन सा ऐसा हाई कोर्ट है जिसने मंदिरों में, मंदिरों के अंदर बैन कर दिया है फोटोज को खींचना, मोबाइल फोन को ले जाना। आंसर देंगे सभी स्टूडेंट्स। ठीक है, तो इसके बाद अगले सवाल की तरफ चलेंगे। अगला सवाल क्या बात करता है, कहता है केंद्र सरकार ने स्कूल में पहली कक्षा में एडमिशन के लिए न्यूनतम आयु कितनी तय करने का निर्देश निर्देश जो है वह दिया राज्यों को। यानी कि जो क्लास फर्स्ट होती है, हम क्या करते हैं, नर्सरी, एलकेजी, यूकेजी, उसके बाद फर्स्ट क्लास के अंदर आते हैं। तो उस फर्स्ट क्लास के लिए एक एज क्राइटेरिया को सेट किया गया है, वह कितनी है ये आप लोगों ने मुझे बताना है। केरला हाई कोर्ट, बहुत ही सुंदर, Madras high court, Kerala high court. ठीक, चलो आगे आंसर देंगे आप सभी। तीन वर्ष, चार वर्ष, पांच वर्ष या फिर छह वर्ष। एक स्टैंडर्ड तय कर दिया गया है गाइस, जिससे क्या होगा, जिससे स्टूडेंट्स जो हैं, मैं क्वेश्चन के आगे खड़ी जाती हूँ हमेशा, थोड़ा सा मैं इधर की तरफ लगाने की कोशिश किया करूंगी क्योंकि मैं सेंटर में आ जाती हूँ एकदम। ठीक, तो इसको तय कर दिया गया है भाई। हाँ केरला बिल्कुल ठीक है। तो डी सी भी आंसर आ रहा है मेरे पास, डी। ठीक है, डी के साथ प्रायोरिटी जाएगी। राजू गलत हो गया, पांच नहीं है, छह वर्ष की आयु को क्या किया गया है, तय किया गया है। अब मुझे बताइएगा हमारे एडुकेशन मिनिस्टर जो है वह कौन है, जरा बताइएगा हमारे एडुकेशन मिनिस्टर जो है वह कौन है, ये आप लोग बता दीजिए जल्दी से। कैबिनेट मिनिस्टर, हाँ अभी यही हो रही है आ, कृष्णा क्लासेस करंट अफेयर के स्टैटिक जीके की भी होगी तो वो आप लोगों को बता दी जाएगी, आपको थंबनेल जो है वो दिख जाएगा। ओहो हो यार, इसके साथ तो फोटो गलत लग गई है, पीछे वाली फोटो लग गई है, तो फोटो पे मत जाइएगा इसकी, ठीक है, पीछे वाले क्वेश्चन की रिपीट हो गई है। बट अगर मैं बात करूं आप लोगों से, नमस्ते जी नमस्ते। <clears throat> आगे कहते हैं नीति आयोग के पूर्व सीईओ, मैंने बहुत सारे क्वेश्चंस वो लिए जो हमारे छूट गए थे, है ना, यानी कि हम जब करंट अफेयर पढ़ रहे थे एक आधा क्वेश्चन जो रह जाता है, मैंने सारे क्वेश्चन जो है वो इस दिन, आज के दिन, क्योंकि दो दिन की करंट अफेयर थी, वो सारे के सारे आसपास के जो रह गए थे उन सबको उठा लिया है। अब आप लोगों से पूछते हैं नीति आयोग के पूर्व जो चेयरमैन, अभी चेयरमैन अपॉइंट किए गए हैं guys, new chairman of NITI Aayog बताएंगे जरा कि न्यू चेयरमैन कौन बनाए गए हैं, न्यू चेयरमैन जो है वह कौन बनाए गए। अब तो ये पूर्व हो गए, इनके हटने के बाद ही तो नए बने हैं। कहता है आप लोगों से परमेश्वरन अय्यर को किस अंतरराष्ट्रीय वित्तीय संस्थान में कार्यकारी निर्देशक के रूप में नियुक्त किया गया, यानी कि एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर बनाया गया है। जरा बताइएगा किसे बनाया गया, मतलब कहाँ का बनाया गया, IMF, world bank, ADB bank या फिर एनडीबी, एशियन डेवलपमेंट बैंक। गलत है गाइस। काजू थोड़ा सा ध्यान से सवाल को पढ़ो, ठीक है, बहुत बढ़िया। अजय बंगा आंसर तो दे रहे हो, अजय बंगा को तो प्रेसिडेंट बनाया गया भाई।
अजय बंगा कौन बने? अजय बंगा बने प्रेसिडेंट। हाँ, तो वर्ल्ड बैंक के, बिल्कुल ठीक है, वर्ल्ड बैंक के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर के पोस्ट पर कौन? नीति आयोग के जो पूर्व चेयरमैन सॉरी सीईओ थे, यानी कि परमेश्वर अय्यर को अपॉइंट किया गया है भाई। अब मुझे बताओ नीति आयोग के अब करंट में प्रेजेंट कौन बनाए गए हैं चेयरमैन? जल्दी से बताओ। सीईओ, चेयरमैन बड़ा मुंह पे आ रहा है मेरे पास में, ठीक है, बहुत बढ़िया, ठीक है, वर्ल्ड बैंक। अच्छा, वर्ल्ड बैंक में किसने रिजाइन दिया? डेविड मालपास ने। किसने रिजाइन दिया? डेविड मालपास ने रिजाइन दिया। वर्ल्ड बैंक का मुख्यालय कहाँ पर है? वॉशिंगटन डीसी के अंदर है। कहाँ पर है? वॉशिंगटन डीसी के अंदर है, यानी कि यूएस के अंदर है। 1944 के अंदर जुलाई में इसका गठन जो है वह किया गया था। क्या हो गया प्रीतम, पढ़ लो भाई, ठीक है। बीवीआर सुब्रमण्यम, बहुत ही सुंदर, बहुत ही गजब, बहुत ही बढ़िया, ठीक है। अगले सवाल की तरफ चलते हैं। अगला सवाल आप लोगों से क्या कहता है? नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है, संयुक्त राष्ट्र ने किस भारतीय कैनेडियन को पोषण अभियान के लिए, जो कि स्केलिंग अप न्यूट्रिशन मूवमेंट है, उसका संयोजक नियुक्त किया है? अब देखो यहाँ पे दो चीजें लिखी है। क्या लिखा है? कहता है पहले तो आपको बताना है स्केलिंग अप न्यूट्रिशन मूवमेंट के बारे में, ये क्या है, है ना, ये सबसे पहले आप लोगों को बताना है ये क्या है मैडम। उसके बाद आप लोग मुझे बताइएगा कि ये बोला है इंडियन कैनेडियन, इंडियन कैनेडियन यानी कि भारतीय, कैनेडियन भारतीय है और कनाडा रहती हैं, यानी कि बॉर्न है इंडियन है, माता पिता इंडियन है, किसी कोई एक इंडियन है। तो अब अगर बात की जाए ना, इनके पास सिटीजन कहाँ, सिटीजनशिप कहाँ कहाँ की है? ब्रिटेन की भी है और कनाडा की भी है। तो ये एक ट्विस्ट आ गया यहाँ पे, क्या है? ब्रिटेन की भी है, यानी कि इनके पास दोहरी सिटीजन है, डबल सिटीजन है इनके पास, ठीक। तो अब ये कौन है जिन्हें बनाया गया है यहाँ का स्केलिंग अप न्यूट्रिशन मूवमेंट? अब ये क्या है? ये जो कुपोषण से लोग लोग भगवान जी को प्यारे हो रहे हैं, या फिर जो बच्चे हैं वो क्या हो रहे हैं, परेशान हो रहे हैं, उनको खाना नहीं मिल रहा, पोषण नहीं मिल रहा, उसको जीरो कर देना, यानी कि ऐसी चीजों को जीरो कर देना, लोगों को पूर्ण तरीके से न्यूट्रिशन, प्रोटीन वगैरह प्रोवाइड करना। तो ये किसको अपॉइंट किया गया है भाई? तो बताएंगे? बी, बी गलत है रिंकी, रजनी अब भी गलत आंसर है। और, और बताएंगे सिस्टर आप यहाँ कब पढ़ाने लगी? मैं यहाँ आई गई दिसंबर से, दिसंबर से पढ़ा रही हूँ, ठीक है। तो मैं पढ़ा रही हूँ, मैं किसी चीज की जिम्मेदार नहीं हूँ यहाँ पे, ठीक है प्रीतम? सी, बहुत बढ़िया। तो कोई गाइस कौन है आप लोग की, अगर हम बात करते हैं अफशा खान, इनको क्या किया गया, अपॉइंट किया गया है यूएन द्वारा इस प्रोजेक्ट के लिए। अब इस प्रोजेक्ट के लिए कैसी हमारी कौन सी ऑर्गेनाइजेशन है जिसके लिए, जो कि बच्चों के लिए कार्य करती है, यूनिसेफ। आप लोगों ने नाम जरूर सुना होगा यूनिसेफ का। और इसी के हाल ही में कौन, आयुष्मान खुराना क्या बनाए गए हैं, ब्रांड एम्बेसडर बनाए गए हैं भारत की तरफ से, मतलब भारत के लिए, ठीक है। तो ये सवाल आप लोगों ने पहले भी क्लास में पढ़ा है, बस हमें लिंक करना आना चाहिए चीजों को कि भाई ये चीज मैंने पीछे पढ़ी थी, अब ये चीज मैं यहाँ पे भी पढ़ रहा हूँ, ठीक है। मैक्स है, ओके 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 मैक्स, चलो बहुत बढ़िया, आगे चलते हैं। अब यहीं पढ़ो मेरे साथ, ठीक है। अगला सवाल क्या बात करता है, बी इसका आंसर मैंने टिक कर दिया, सी है भाई, सही करिएगा, सी जो है वह इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। अगला सवाल कहता है, आप लोग बताएंगे कहां पर स्थित चर्च गेट का नाम बदलकर सीडी देशमुख स्टेशन जो है वे कर दिया गया है। ये क्वेश्चन भी मैंने कल आपको परसों अपडेट दे दिया था इसके बारे में। तो अगर मैं बात करती हूँ आप लोगों से, मुंबई, अहमदाबाद, नागपुर या फिर जयपुर, कहाँ का चर्च गेट नाम का एक रेलवे स्टेशन है जिसका नया नाम सीडी देशमुख कर दिया है। सीडी देशमुख हमारे देश के कौन थे? पहले आरबीआई के गवर्नर थे, फर्स्ट आरबीआई गवर्नर थे, ठीक है। तो आरबीआई के रिस्पेक्ट में जरा हेडक्वार्टर बताइएगा कहाँ पर है, एस्टेब्लिशमेंट बताइएगा का, कहाँ कब करी गई थी, प्लस यहाँ पे गवर्नर अभी फिलहाल में कौन से नंबर के हैं, वह कौन है, ये आप लोग मुझे बताइएगा, ठीक है। बदले हुए नाम आप लोगों से पूछे जाते हैं आप लोगों से एग्जाम के अंदर, ठीक है। मुंबई, बिल्कुल मुंबई का चर्च गेट रेलवे स्टेशन है जिसका नाम बदलकर अब सीडी देशमुख कर दिया है। सीडी देशमुख का पूरा नाम क्या है? चिंतामन द्वारकानाथ देशमुख इनका पूरा नाम हो जाता है, जो कि आरबीआई के रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के पहले गवर्नर रह चुके हैं। तो ये मुंबई में है गाइस आप लोगों का क्या भाई आ, रेलवे स्टेशन। एक रेलवे स्टेशन था गाइस हमारा कौन सा भाई, अगर हम बात करते हैं मियां का बाड़ा, मियां का बाड़ा राजस्थान का, इसका नाम बदलकर क्या रखा गया, इस रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर क्या रखा गया। और तो बात करते हैं आरबीआई की, इसका गठन होता है 1935 के अंदर अप्रैल में। अच्छा यहाँ लिख दिया, हेडक्वार्टर है गाइस इसका कहाँ पर, मुंबई में। जब इसका हेडक्वार्टर मुंबई में है तो पहले जब इसका हेडक्वार्टर था वो कहाँ था भाई, कोलकाता के अंदर आता था।
ठीक है, अब इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर स्थानांतरित करके मुंबई कर दिया। गवर्नर कौन से नंबर के हैं और कौन है ये आप लोग मुझे बताइएगा। पच्चीसवें नंबर के गवर्नर है शक्तिकांत दास, बहुत बढ़िया। तो ट्वेंटी फिफ्थ नंबर के गवर्नर हैं अभी हाल ही में, ठीक है। और आप लोग कौन है? शक्तिकांत दास, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर तो ये हो गया। अभी मुझे बताएंगे मियां का बाड़ा, बाड़ा जो राजस्थान का रेलवे स्टेशन है उसका नाम क्या किया गया है? महेश नगर। क्या कर दिया? महेश नगर, ठीक है भाई। चलें आगे, बहुत बढ़िया, बहुत ही सुंदर, बहुत सुंदर आंसर। आगे चलें, ये इसका आंसर जाता है। अगला सवाल, उससे पहले ये वाला बैच जो है इसमें एनरोल नहीं करा है तो प्लीज एनरोल कर लीजिएगा। इसमें मैं अगला जो कल क्लास लूंगी, आज तो नहीं क्योंकि क्लासेस होती है इसमें ट्यूसडे, ट्यूसडे होती है, थर्सडे होती है और फ्राइडे होती है इसकी क्लासेस मेरे साथ आप सभी की। तो इसमें मैं आप लोगों को जो टॉपिक है पढ़ाऊंगी वो है networking part two, networking part two. अगर आप लोगों ने एनरोल नहीं करा गाइज इसमें एनरोल कर लीजिएगा, आपके आने वाले सभी एग्जाम्स की बहुत ज़्यादा मदद करने वाला है ये क्लास। अगर आप लोग एनरोल नहीं करते हो तो आपका नुकसान है, ज़्यादा महंगा भी बैच नहीं है। आप सभी लेकर जब आपको लगे कि हमारे पास समय है तो आप इस क्लासेस को देखिए, क्योंकि इंपॉर्टेंट है ये अपने आप में, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। एसएससी ने तो सारे एग्जाम्स में कंप्यूटर अनिवार्य कर ही दिया है। बाकी अगर बात करते हैं तो हम लोग आप लोगों से सीजीएल का टारगेट बैच भी आ चुका है आप लोगों के लिए प्री 2023 वाला। आपने एनरोल नहीं करा तो एनरोल कर लीजिएगा, इसमें आप लोगों को कंप्लीट कॉम्बो मिलेगा। अब ये मत बोलना मैम इसमें कंप्यूटर मिलेगा, इसमें मैं आप लोगों को स्टैटिक पढ़ाऊंगी। क्यों? क्योंकि आपका प्री में तो आ नहीं रहा कंप्यूटर, मेंस में आएगा। तो मेंस के लिए आप लोग उस बैच के लिए तैयारी कर सकते हो बहुत पहले से ही, बहुत अच्छे से ही, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट सवाल की तरफ चलते हैं हम लोग। ये सवाल क्या कहता है, किस राज्य ने 23-24 फरवरी को पांचवें प्रोग्रेसिव समिट का आयोजन जो है वह करा है? तो गाइज ये अगर हम बात करते हैं कहां पर किया गया, हरियाणा, केरला, पंजाब या फिर आप लोगों के मध्य प्रदेश के अंदर। अब इसके अंदर डिफरेंट डिफरेंट कंट्रीज से क्या आए हैं गाइज, कंट्रीज आई हैं, करीबन 50 प्लस कंट्रीज, 60 प्लस कंट्रीज ने इसके अंदर पार्टिसिपेट करा है और यहाँ पर अपने अपने विचारों को जो है वह रखा गया है। अब आप मुझे बताइएगा कौन सी गवर्नमेंट ने ये कार्य जो है वह करा है। हाँ बताइए। नहीं क्लास खत्म नहीं है यार अलेक्स, मैं कुछ बता रही थी क्लास के बीच में आपको, ठीक है। क्लास को शेयर नहीं करा भाई आप लोगों ने, बिल्कुल भी शेयर नहीं करा है मुझे ऐसा लग रहा है, बताइएगा।
इसका आंसर देंगे नेक्स्ट क्वेश्चन का। मध्य प्रदेश मेरे पास आंसर है, मध्य प्रदेश गलत है, मध्य प्रदेश जो है वो सही नहीं है। और देखो खुद ही बता रहा है टू डेज का इवेंट था, प्रोग्रेसिव समिट जो है वो पंजाब द्वारा, और कौन सी है भाई एडिशन जो है वो फिफ्थ है। ये कार्य किया गया है पंजाब गवर्नमेंट द्वारा। यहाँ के जो मुख्यमंत्री हैं कौन है, भगवत सिंह मान, उनके द्वारा इसको कह सकते हैं उद्घाटन जो है वह किया गया है। ठीक है भाई, समझ गए। ठीक है, इनके द्वारा उद्घाटन जो है वह किया गया है भाई। सवाल अगला, ठीक है, पंजाब बिल्कुल ठीक है। नेक्स्ट कहता है विदेश मंत्रालय व, है ना, यानी कि क्या है, एक्सटर्नल अफेयर्स और पुणे इंटरनेशनल सेंटर द्वारा किस शहर में सातवें एशिया आर्थिक संवाद का आयोजन किया गया है? तो जरा मुझे बताइएगा कि कौन से शहर के अंदर किया गया है। क्वेश्चन ने खुद ही बता दिया है क्या किया गया है, है ना। अब आप मुझे बता दीजिएगा, कानपुर, पुणे, देहरादून या फिर गांधीनगर के अंदर ये आयोजन जो है वह किया गया है। अच्छा, इस क्वेश्चन, पीछे वाले क्वेश्चन के बारे में गाइस एक चीज रह गई है, वो जान लीजिएगा कि जब इसका, इसके बारे में यानी कि इसके पांचवें एडिशन को लॉन्च किया गया तो इसके साथ साथ जालंधर के अंदर यहीं के जो मुख्यमंत्री हैं भगवत सिंह मान, इन्होंने क्या करा, स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी का भी उद्घाटन किया है। तो लिख लेना कि जालंधर के अंदर स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी का भी उद्घाटन साथ साथ करा गया। ठीक है, तो ये लिख लीजिएगा, यह भी इंपॉर्टेंट आप लोगों के लिए हो जाता है भाई। तो पुणे बहुत ही सुंदर, पुणे के अंदर गाइस क्या किया गया भाई, उद्घाटन जो है वह किया गया है एशिया इकोनॉमिक डायलॉग। अब आप इकोनॉमी से क्या समझ रहे हो, आप इस इकोनॉमी से समझ रहे हो कि भाई आर्थिक चीजों पर बहस करी जाएगी। और अगर हम बात करते हैं आप लोगों से कि आर्थिक चीजों पे तो बात करी जाएगी, और आर्थिक चीजों से क्या होगा, हमारे फाइनेंशियल चीजों को क्या मिलेगा, सपोर्ट जो है वह मिलेगा। इसमें बहुत सारी कंट्रीज के, जैसे कि मालदीव्स हो गया, जैसे कि श्रीलंका हो गया, जैसे कि अपना खुद का भारत हो गया, यहाँ के कौन आए हैं, यहाँ के हमारे फाइनेंस मिनिस्टर्स।
क्या करें भाई, विजिट जो है वह करें है। क्लियर? तो पुणे बिल्कुल करेक्ट आंसर आप सभी का हो जाएगा, महाराष्ट्र। ठीक भाई, अगले सवाल की तरफ चलते हैं। अगला सवाल जो है वो आप लोगों का क्या कहता है, उससे पहले जान लेना 23, 24, 25 फरवरी को इसको आयोजन जो है वह किया गया था। ठीक, आगे चलते हैं। आगे बोलता है, अच्छा ये कुछ गाइस वन लाइनर बीच में डाल दिए जो कि इंपॉर्टेंट थे। क्या कहता है कि which state government has started tree outside forest in India programme, यानी कि कौन सी ऐसी गवर्नमेंट है, स्टेट गवर्नमेंट, जिसने इस प्रोजेक्ट को लॉन्च करा है, तो वो है हरियाणा। क्या है भाई? वो है हरियाणा। ठीक, तो इसके बारे में एक एक लाइन में ही जान लीजिए, जान लेंगे क्योंकि इंपॉर्टेंट हो रहा है। फिर कहते हैं नितिन गडकरी ने क्या करा है, रोड कांग्रेस जो है उसका आयोजन किया था, तो ये कहां पर किया था, तो लखनऊ के अंदर किया था। कहां पे किया है, लखनऊ के अंदर करा है। तो ये दो ऑप्शन आप लोगों के और दो क्वेश्चन मैंने दो दो चार क्वेश्चन मतलब चार पांच क्वेश्चन ऐसे डाले हैं आगे आने वाली स्लाइड्स में जो कि आप लोगों को वन लाइनर के फॉर्म में मिल जाए। ठीक है, तो ये हो गया आप लोगों के दो चीजें। फिर क्या बात करता है, फिर दो क्वेश्चन और कहता है द्रौपदी मुर्मू ने या फिर राष्ट्रपति मुर्मू ने किस राज्य में भारत, भारत स्काउट एंड गाइड्स के 18वें राष्ट्रीय आप लोगों के जम्बरोए का उद्घाटन जो है, जम्ब्रो बोरे का उद्घाटन जो है वे करा है, तो राजस्थान। फिर बात करता है कि where has KVIC chairman Manoj Kumar ने उद्घाटन करा एम्बिशियस रिहैबिलिटेशन प्रोजेक्ट का, तो नैनीताल के अंदर। तो ये इंपॉर्टेंट है गाइस, इसलिए मैंने यहाँ पर आप लोगों के लिए डाल दिए हैं। हाँ ठीक है, तो बताइए भाई क्या इसका करेक्ट आंसर जो है वह हो जाएगा। धन क्लास में है, क्लास में है, बाद में चलो, हाँ चलो ठीक है, तो राजस्थान, हाँ ठीक है। ये हमारे क्या हो गए, दो सवाल हो गए हैं जो कि चार सवाल हो गए जो कि इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। अगला कहता है किसने हाल ही में Modi a global order in flux पुस्तक को लॉन्च करा है। तो ये जो पुस्तक है ना गाइस, ये पुस्तक क्या कहती है, ये पुस्तक कहती है फॉरेन चीजों के बारे में, फॉरेन के जब आप बाहर जाते हो तो उसके बारे में डिस्क्राइब करती है। तो ये किताब जो है वो किसके द्वारा लिखी गई है, तो ये हमारे एस जयशंकर द्वारा लिखी गई है, जो हमारे एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर हैं, ठीक है। तो ये इनके द्वारा किताब लिखी गई है। अब रिलीज किसके द्वारा, लॉन्च जो है वह किसके द्वारा आप लोगों की करी गई है भाई? तो ये ऑप्शन खुद ही बता रहा है गाइस, बोर्ड पर लिखा आंसर आप सभी का लिए, तो जरा मुझे बताइएगा क्या इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ये जो व्यक्ति हैं, जो आंसर आप लोगों को दिख रहा है जेपी नड्डा, और ये क्या है जेपी नड्डा जी, तो आप लोगों के बीजेपी के नेशनल चेयरमैन जो है वह हो जाते हैं, ठीक है, समझ आ गई? बहुत बढ़िया बीर सिंह, बहुत सुंदर। चले भाई आगे, आगे क्या आप लोगों से कहता है, ठीक है। तो इसके बारे में क्या डिस्कस किया गया है, जो फॉरेन पॉलिसीज होती हैं गाइस, उसके बारे में जयशंकर जी ने क्या करा है, डिस्क्राइब करा है, ठीक, समझ गए। चलो आगे चलते हैं, आगे क्या बात करता है यार, इसका आंसर बी कैसे हो गया, इसका आंसर है भाई ए, ठीक है, इसका आंसर है ए। दो सवालों के आंसर जो है वो यहाँ पर गलत से आ गए हैं, कोई बात नहीं। फिर किताबें जो है गाइस, वहां से रिलेटेड क्वेश्चन जो है मैंने डाल दिया आप लोगों के लिए। क्या कह रहा है आप लोगों से, ब्रेव हार्ट ऑफ इंडिया किताब है, वह किसके द्वारा लिखी गई है, तो विक्रम संपत द्वारा। ये सवाल मैंने आप लोगों को पहले भी कराया है, ये रिवीजन के फॉर्म में मैंने आप लोगों की चीजें जो है वो डाल दिया। कहता है my day at RBI and beyond, बताओ ये सवाल मैंने आप लोगों को करवाया नहीं है, तो ये रिवीजन क्वेश्चन आप लोगों के लिए फिर हो जाता है, जो कि आप लोगों के सी रंगराजन जी द्वारा बुक को राइट करा गया है और रिलीज किया गया है। क्लियर? नेक्स्ट सवाल की तरफ चले। ये दोनों क्वेश्चन मैं आप लोगों को एमसीक्यू के फॉर्म में पहले भी दे चुकी हूँ। कहता है the governor of the Madhya Pradesh has release a book human anatomy. ये सवाल भी आप लोगों को करवाया था। जो मध्य प्रदेश की अगर हम बात करते हैं गवर्नर रह चुके हैं, उनके द्वारा इसको रिलीज किया गया था। अब इस किताब किसके लिए थी, मेडिकल स्टूडेंट्स के लिए थी। मैंने आपको पढ़ाया, बताया भी था और पढ़ाया भी था कि जो मेडिकल कर रहे हैं स्टूडेंट्स, है ना, डिग्री करें, उनके लिए ये किताब जो है वो रिलीज करी गई है। फिर क्या बोलता है, क्रांतिकारी, यानी कि क्या है कि किसके द्वारा भारत के स्वतंत्र संग्राम की भूमिका पर लिखित पुस्तक क्रांतिकारी का विमोचन करा गया। ये सभी क्वेश्चन आप लोगों की किताबों के क्या हो गए यहाँ पे, रिवीजन जो है वे हो गए और रिवाइज जो है वे हो गए। तो संजीव सन्याल इनके द्वारा जो है ये किताब को आप लोगों की क्या करा गया, राइट करा गया है, ठीक है।
चलें आगे। बहुत सुंदर, क्लास को लाइक भी नहीं कराया ना, तो शेयर करा ना ही लाइक करा आप लोगों ने। आगे चलते हैं। अब क्या बात करता है, कहता है केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल यानी कि the central reserve police force R CRPF ने क्या करा है, एट्टी फोर्थ अपना फाउंडेशन डे को बनाया है। तो बस्तर, बस्तर एक जिला है गाइस, कौन से स्टेट का जहां पर इसको ऑर्गेनाइज जो है वे किया गया है, बिहार, झारखंड, छत्तीसगढ़ या फिर उत्तर प्रदेश। यहाँ के हाल ही में नए गवर्नर भी अपॉइंट किए गए हैं। तो यहाँ के नए जो गवर्नर, गवर्नर है, नए जो राज्यपाल है, उनके बारे में भी आप जरा मुझे बता दीजिएगा तो मुझे अच्छा लगेगा। बाकी पीछे क्वेश्चन मैंने खुद से वापस से डाला भी है, तो बताइए। डी झारखंड नहीं, झारखंड के नहीं, झारखंड में नहीं हुआ, बिहार में भी नहीं हुआ। बहुत बढ़िया प्रीतम, प्रीतम पोदर, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया एलेक्स, बहुत बढ़िया जूही, बहुत बढ़िया मानसी, प्रद्युमन बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। चलो अब सबके आंसर मोस्टली सही आने लग गए हैं, बहुत सुंदर। हाँ, रोज क्लास आठ बजे होती है संदीप। अगर हम बात करते हैं गाइस, छत्तीसगढ़ बिल्कुल करेक्ट आंसर आप लोगों का हो जाएगा, जो कि छत्तीसगढ़ के अंदर ऑर्गेनाइज जो है वह किया गया है। बहुत ही बढ़िया प्रीतम, बहुत सुंदर। विश्वभूषण हरिचंदन, क्या बात है। तो इनके यहाँ के विश्वा विश्वभूषण हरिचंदन अपॉइंट किए गए गाइस नए राज्यपाल के रूप में। बहुत सुंदर, गजब। अगला सवाल क्या कहता है आप लोगों से, कहता है आप जरा बताइएगा, who has been awarded as the EY entrepreneur of the year 2022। भाई इन्होंने क्या करा है, जो स्टील होता है, सीमेंट होता है, ऐसी जो इंडस्ट्रीज में, यानी कि जो कंस्ट्रक्शन वाली फील्ड हो गई, स्टील यूज किया जाता है, सीमेंट यूज किया जाता है, और भी बहुत सारी चीजें इसके अंदर इस्तेमाल में ली जाती है। तो इन्होंने देश को फायदा दिया है कितना भाई, 22 मिलियन डॉलर्स का। तो ये आप लोगों की कौन हो जाती है, एंटरप्रेन्योर हो जाती है ऑफ द ईयर 2022। कौन है ये आप लोग मुझे बताइएगा।
लेडी है लेडी, बहुत बढ़िया। क्या हो जाएगा गाइस आप लोगों का? सज्जन जिंदल, बिल्कुल करेक्ट आंसर गाइस आप सभी यहाँ पर देते हुए आगे बढ़ रहे हो। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है गाइस, बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट, ठीक है। चलो आगे चलते हैं। अगला सवाल आप लोगों से क्या बात करता है, कहता है कौन से ऐसे क्लासिकल डांसर हैं जिन फीमेल हैं जिनका निधन 85 की आयु के अंदर हो गया है। जो आप लोगों की कौन सा डांस करती थी, डांस भी बता देंगे तो बढ़िया लगेगा, नृत्य भी बताएंगे तो बहुत सुंदर लगेगा कि वहां पे आप लोगों को नृत्य भी पता है। तो ये कौन है जिनका अभी नाइन, एटी फाइव की आयु में निधन हो गया और हुआ भी कैसे है? कोई नेचुरल डेथ, मतलब ऐसे नहीं बोल सकते कि एकदम से चली गई, हार्ट अटैक हुआ, कार्डियक अरेस्ट जो है वो हुआ इनको, तो इसके करके इनका निधन जो है वह हो गया है। बताइए my brilliants, who is she? Padma Bhushan, Padma Bhushan award भी दे रखा है गाइस, इनको मिल रखा है कौन सा? पद्म भूषण, ठीक है, ये भी इनको प्राप्त है भाई। कनक रील, बहुत बढ़िया, मोहिनीअट्टम करती थी, बहुत बढ़िया यार प्रदीप, प्रीतम बहुत सुंदर, बहुत गजब, तुम्हारे आंसर देख के दिल खुश हो रहा है। तो राइट आंसर गाइस क्या हो जाएगा आप लोगों का? कनक रीली या फिर रिले, ये है जो कि मोहिनीअट्टम डांस करती है। और मोहिनीअट्टम कहाँ का क्लासिकल डांस है बताएंगे? कहाँ का क्लासिकल डांस है आप लोगों का मोहिनीअट्टम? आंसर दीजिए फटाक से, या इसको आज मैं चेंज करवाऊंगी बोलकर, ये मेरे पैरों में अटकता है बार बार तो गिर जाता है। हाँ केरला का भाई, कहाँ का? केरला का। एक प्रीतम है हमारी क्लास में जो इतने अच्छे आंसर दे रहे, एक प्रीतम है जो बात करने से फुर्सत नहीं मिलती है। प्रीतम, दूसरे वाले प्रीतम, हाँ केरला का शास्त्रीय नृत्य है भाई, ठीक है। अगला सवाल कहता है स्पेन के कौन से ऐसे खिलाड़ी हैं जिन्होंने क्या कर लिया भाई, जिन्होंने रिटायरमेंट जो है वे ले लिया। फुटबॉल खिलाड़ी हैं स्पेन के, कौन है ये जिन्होंने क्या लिया भाई, रिटायरमेंट जो है वे ले लिया है। आंसर देंगे आप सभी, जल्दी से आंसर देंगे, दीजिए आंसर फटाक से। स्लो हो गया यार आपका मामला थोड़ा। बहुत बढ़िया प्रीतम।
डी, बहुत बढ़िया, सर्जियो रोम्स या फिर रोमोस, बिल्कुल करेक्ट आंसर आप सभी का यहाँ पर बन जाएगा, यानी कि डी बिल्कुल करेक्ट आंसर आप सभी का यहाँ पे हो जाता है। जरा मुझे बताइएगा कि स्पेन की राजधानी व मुद्रा क्या है? जल्दी से बताएंगे राजधानी व मुद्रा क्या हो जाती है। आगे चलते हैं, डी बिल्कुल ठीक है। आगे क्या बात करते हैं, इसकी फोटो नहीं लगी है, कोई बात नहीं है। कहते हैं 24 फरवरी 2023 को नौसेना में शामिल किए गए स्वदेशी निर्मित मिसाइल जिसका नाम गाइस क्या हो जाता है? आ, अच्छा, मिसाइल कम एम्यूनिशन एमसीए बर्ज का क्या नाम है भाई? जरा बताएंगे क्या इसका नाम हो जाता है और इसको भारत में लॉन्च जो है वह किसके द्वारा करा गया है, यह भी आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा। तो इसका नाम बताइए पहले क्या है? पाउंड, यूरो, मैड्रिड, बहुत सुंदर, यूरो व मैड्रिड। वरुण, क्लास ऑलरेडी हो चुकी है आपकी करंट अफेयर की, फाउंडेशन वन वाले बैच में, ठीक है। वो मैंने पिछले वर्ष का पूरा करंट अफेयर आप लोगों को करा दिया, यहाँ पर भी कराना है वाईटी वालों को भी, ठीक है। बाकी मंथली करंट अफेयर तो अभी नहीं होंगे, पहले सिलेबस कंप्लीट हो जाए। और मैंने अभी तो छुट्टी दे रखी है फाउंडेशन वालों को, हैं भूल गए क्या? छुट्टी दे रखी है अभी, अभी सीजीएल का एग्जाम है ना, इसलिए दे दी। मैंने कहा तुम थोड़ी सी रेस्ट करो, सीजीएल वालों की क्लास लगाएं पहले थोड़ी सी, ठीक है। बी राजेश चौधरी बिल्कुल नाम लिया जाएगा, आंसर दीजिए आप भी, ठीक है। तो आंसर देंगे, क्या इसका करेक्ट आंसर जाएगा? करवा देंगे वरुण, अभी तो नहीं करवाया बट हाँ मैं करवा दूंगी आप लोगों को। यार्ड 75 जब एक वीक बाद क्लास होएंगी ना आपकी वापस से तो करवा दूंगी, परेशान मत होइए। हाँ लीजिए, साइड लीजिए भाई, एप्लीकेशन पे करा दिया, वाईटी पर अगर वाईटी पर करवाया नहीं, वाईटी पर करवाना है भाई, करवा दिया जाएगा वाईटी पर भी आप लोगों को। ओके बिल्कुल करवाऊंगी रिंकी, परेशान मत होना, पूरा करवाऊंगी 2022 वाला करंट अफेयर आपको, और मंथली भी करवाऊंगी, ठीक है। थोड़ा प्लान करते हैं इसके ऊपर, ठीक है। अभी दोनों एग्जाम है ना, सीएचएसएल का भी और सीजीएल का भी एग्जाम है, तो दोनों की क्लासेस लगी हुई हैं और थोड़ा थोड़ा रह रहा है उसमें से वो मैं करवा दूं। ओके, ए गलत, अच्छा ए बिल्कुल ठीक आंसर है गाइस, यार्ड 75 बिल्कुल सही आंसर आप सभी ने यहाँ पे दिया है ए। अगला सवाल कहता है आप लोगों से, IRCTC will operate Baba Saheb Ambedkar Yatra tourism package under dash initiative.
तो भाई अगर आप लोगों से बात की जाए आईआरसीटीसी यानी कि हमारे रेलवे द्वारा क्या करा गया है, इस पैकेज को लाया गया है, जो कि क्या है भाई, बाबा साहेब अंबेडकर यात्रा टूर के नाम से जाना जाएगा। अब इसके अंदर क्या है, जो बाबा साहेब अंबेडकर साहब हैं, बी आर अंबेडकर साहब, उनके उनकी लाइफ जर्नी के बारे में जो महत्वपूर्ण स्थल है उनको ऐड किया गया है। इसके अंदर क्या है भाई, जो इंपॉर्टेंट प्लेसेस हैं वो ऐड किए गए हैं इसके अंदर। तो जरा मुझे बताइएगा कि ये जो इनिशिएटिव लिया गया उसका नाम क्या है? आपका उमंग, स्टैंड अप इंडिया, अमृत भारत या फिर आप लोगों का देखो अपना देश। दस मार्च को है, कोई बात नहीं है, हो जाएगा हो जाएगा। डी देखिए बिल्कुल ठीक है, देखो अपना देश जो है वह इसके अंदर क्या है गाइस, इंक्लूडेड है, या फिर हम ये कह सकते हैं इसका नाम है। सी भाई गलत आंसर दे रहे हो आप सभी, मुझे पता था सी जो है गलत आंसर दोगे, इसलिए ये ऑप्शन जो है वह डाला गया है भाई आप लोगों का। ठीक है, समझ गए आप सभी। चलें आगे, क्या अगला सवाल आप लोगों से यह कहता है, और ये स्टार्ट होगा भाई नई दिल्ली से। पहली जो यात्रा है वो नई दिल्ली से स्टार्ट होगी आप लोगों की। आगे चलते हैं, आगे क्या बात करता है आप लोगों से। नेक्स्ट कहता है, इनकी फोटोज कहाँ गई यार, फोटोज गायब हो गई, लगाई तो थी मैंने, शायद से नहीं लगाई है। कहता है पर्यावरण संरक्षण के लिए यूथ बीस यानी कि ट्वेंटी इंडिया समिट की मेजबानी कौन कर रहा है? कौन सी आप लोगों की यूनिवर्सिटी है जो youth twenty India summit for environment protection, समझ क्या रहे हो, एनवायरमेंट प्रोटेक्शन यानी कि अपने पर्यावरण के बारे में इसके अंदर क्या होगा, डिस्कशन जो है वह होगा। तो इस समिट के बारे में और इस समिट को कौन ऑर्गेनाइज कर रहा है, यूनिवर्सिटी ऑफ दिल्ली, महाराजा सजा सजा सयाजी राव या फिर विश्वविद्यालय विश्वविद्यालय वडोदरा या फिर All India Institute for the Medical Science या फिर जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी जो है वह ये कार्य जो है वह कर रही है। तो पर्यावरण यानी कि कोई भी आपदा आ जाती है, कोई भी किसी भी प्रकार की आपदा जो है वह आ जाती है, चाहे वो अर्थक्वेक हो, चाहे वो कोई भी किसी भी प्रकार का डिजास्टर हो, सुनामी हो, कोई भी आपदा हो, उसके बारे में डिस्कशन जो है वह किया जाएगा। जी जो है वो बिल्कुल गलत आंसर आप सभी का यहाँ पर बन जाता है। बड़े प्यार से सी आंसर देते हो प्रीतम, बहुत सुंदर आंसर आपका यहाँ पर आता हुआ। तो राइट आंसर गाइस क्या हो जाएगा आप लोगों का, बाकी सभी स्टूडेंट्स बताएंगे, पता नहीं तुम्हारा क्यों गलत होता है। ठीक है बताइए।
आज ही सारे फोन बजेंगे मेरे, ठीक है। तो राइट आंसर क्या है आप लोगों का? बी जो है वो बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। महाराजा सयाजी राव यूनिवर्सिटी जो है वडोदरा यानी कि गुजरात, कहाँ पे भाई? गुजरात, इसका करेक्ट आंसर आप लोगों का यहाँ पर बन जाएगा। भाई कमेंट चले गए, एक मिनट रुकना, मैंने जूम करने के चक्कर में क्या करा, कमेंट ही भगा दिए हैं, उन कमेंट को वापस लेके आया जाएगा मेरे द्वारा, ठीक है, ठीक। चलो एम्स नहीं है कीर्ति, ठीक है भाई, चले आगे। गुड मॉर्निंग शील्ड, अरे काफी समय बाद शील्ड क्लास के अंदर, बहुत बढ़िया। चलो आगे चलें, बी इसका करेक्ट आंसर हो जाता है। अगला कहता है जर्मनी के चांसलर जो हैं वो कौन बनाए गए हैं हाल ही में? ये कौन बनाए गए हैं? ऐसे नहीं है जर्मनी के चांसलर कौन है या फिर कौन अपॉइंट किए गए हैं हाल ही में, कौन नियुक्त करे गए हैं, ये क्वेश्चन है आप लोगों का। तो बताइए जरा मुझको, हु इज ही और शी। ठीक है, ओके प्रीतम, चलो बताओ, फालतू मत बोला करो तुम। क्या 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 एलेक्स, चलो तो बताएंगे गाइस, बिल्कुल सही है आप लोगों का करेक्ट आंसर जाएगा ऑल या फिर ओलाफ शॉल्स, बिल्कुल करेक्ट आंसर आप सभी का हो जाएगा। जर्मनी की बात करते हैं गाइस, बर्लिन यहाँ की राजधानी हो जाती है और मुद्रा यहाँ की क्या हो जाती है, यूरो हो जाती है। क्या हो जाती है? यूरो हो जाती है। फर्स्ट हाइड्रोजन से चलने वाली ट्रेन जो है वो किसने बनाई थी? जर्मनी से, जर्मनी ने ही बनाई थी। एशिया की पहली बात करें ट्रेन की हाइड्रोजन से चलने वाली, तो वो किसने बनाई है? वह चीन ने बनाई है। भारत की बात करी जाए तो भारत कहता है कि मैं 2023 के अंत तक क्या कर दूंगा, ये जो हाइड्रोजन से चलने वाली क्या है ट्रेन है उसको बना दूंगा भाई। अभी तो वंदे भारत को ही लॉन्च करने में लगा हुआ है इंडिया, अपना आपको अच्छे से मालूम है। अगला कहता है छत्तीसगढ़ के नौवें राज्यपाल के रूप में किसने जो है वह शपथ ली है? तो नाइन्थ गवर्नर ऑफ छत्तीसगढ़ कौन बनाए गए हैं? अभी अभी पीछे हम लोगों ने पढ़ा भी सही, छत्तीसगढ़ का जब हम लोगों ने सवाल यहाँ पर करा था, तो बताइए क्या इसका करेक्ट आंसर जो है वह हो जाएगा? हाँ बताओ, बिस्वा भूषण हरिचंदन, गजब आंसर देते हुए हमारे सभी ब्रिलियंट्स। जरा मुझे बताना बिस्वा भूषण हरिचंदन पहले कौन से पोस्ट पर थे या फिर पहले कौन से राज्य के आप लोगों के कौन से राज्य के राज्यपाल थे, ये बताना गाइज आप सभी मुझको जल्दी से, ठीक है, ये आप लोगों ने मुझे बताना है। उसके बाद अगर हम बात करते हैं छत्तीसगढ़ में अभी छेरा करके एक उत्सव बनाया गया था जो कि किसानों का उत्सव था, है ना, छेरा करके एक उत्सव बनाया गया था जो कि क्या था भाई, किसानों पर, या फिर हम ये कह सकते हैं हार्वेस्ट उत्सव था, है ना, क्या था भाई, कृषि का एक उत्सव आप लोगों का क्या हो जाता है भाई। आगे चलें अगले सवाल की तरफ, क्या आप लोगों का आंसर कहता है। अच्छा, अरुणाचल प्रदेश के भी नए गवर्नर बनाए गए हैं, कौन बनाए गए हैं जरा मुझे बताइएगा कमेंट सेक्शन में। कहता है 20 फरवरी 2023 को प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना को कितने साल पूरे हो जाएंगे। अब इसके अंदर क्या था गाइस, इसको कब शुरू किया गया था ये भी आप लोग मुझे बताएंगे, कितने वर्ष हो जाएंगे ये भी आप लोग मुझे बताइएगा। अब इसके अंदर क्या है, है ना, 20 फरवरी 2023 को हो गया, हुआ था ये। इसके अंदर किसानों की क्या करी जाएगी, मदद करी जाएगी। क्या भाई, फार्मर्स की क्या करी जाएगी, मदद करी जाएगी उनके खाते के अंदर, यानी कि उनके अकाउंट्स में क्या डाले जाएंगे, कुछ अमाउंट हमारी इंडियन गवर्नमेंट द्वारा डाला जाएगा। वह कितना अमाउंट था जरा मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा। दस साल नहीं हुए, दस साल नहीं हुए प्रधानमंत्री जी को आए हुए दस साल हो गए कंप्लीट, नरेंद्र मोदी को आए हुए दस साल हो गए कंप्लीट। जो आंसर दस दिया चंदन, बताओ बताओ जल्दी बताओ, दस साल हो गए प्रधानमंत्री जी को। कब आते हैं नरेंद्र मोदी हमारे प्रधानमंत्री, पहली बारी कब बनते हैं, क्योंकि दूसरा टेन्योर इनका चल रहा है, तो पहली बारी कब बनते हैं जल्दी से कमेंट सेक्शन में। हाँ, एक बार कैफे वाले के पास जाना मासूम और उसको बोलना है कि आपका एडमिट कार्ड ट्राई करे, परेशान मत होइए आप, है ना। सो राइट आंसर क्या हो जाएगा, फोर जो है, यानी कि फोर वर्ष जो है वो कंप्लीट हो जाएंगे भाई। कितना अमाउंट डाला जाएगा, छह हजार रुपए डाले जाएंगे किसानों के अकाउंट में, आर्थिक मदद करी जाएगी किसानों की। 2014 के अंदर आए थे। तुमने कैसे बोला मेरे लाल कि मैडम दस साल हो गए हैं इस योजना को। सोच कर देखो, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के आने के बाद ये जो किसान योजना या फिर किसी सम, कृषि सम्मान आप लोगों की निधि योजना जो है वह आती है, तो आने के बाद होएगी, तभी भी पूरे दस साल नहीं हुए, है ना। मतलब इस योजना को अगर मैं बात करूं तो हाँ, तो यह कब स्टार्ट होती है, चार साल पीछे चले जाओ गाइज, इससे उन्नीस के अंदर करीबन ये क्या होती है गाइज, स्टार्ट होती है, ठीक है। क्लियर, समझ गए आप सभी?
ओके, समझ गए? तो इसका राइट आंसर फोर इयर्स है। भाई बहुत सारे क्वेश्चन है यार, चालीस क्वेश्चन से ऊपर क्वेश्चन है, पढ़ो जल्दी जल्दी। कहता है कि सरकारी संस्था ने सोशल स्टॉक एक्सचेंज लॉन्च करने के लिए एन कहाँ है एनएससी को अपनी अंतिम मंजूरी जो है वे दे दी है। अब देखो क्या है ना, आप लोगों की एक ऑर्गेनाइजेशन है जिसकी चेयरमैन जो है पहली बार महिला बनाई गई थी, वो थी माधवी पुरी बुच, ठीक है। और अगर हम बात करते हैं इसका हेडक्वार्टर कहाँ है इस ऑर्गेनाइजेशन का, वह भी आप लोग मुझे बताइएगा। अब ये क्या है गाइस, इसने अपना नया एक जो प्लेटफॉर्म है उसको अलग से लॉन्च कर दिया है, सोशल स्टॉक एक्सचेंज। ये क्या करेगा, यह आप लोगों को एक अलग प्लेटफॉर्म है जो कि चीजों को क्या करेगा, अलग तरीके से डील करेगा, यानी कि हम बात कर सकते हैं चीजों का लेन देन वगैरह, बेचना बेसिकली, है ना। तो सेबी बिल्कुल सही आंसर देते हुए आप सभी, सेबी जो है वो बिल्कुल सही आंसर है। सेबी का हेडक्वार्टर बताएंगे कहां पर है और उसका आ, गठन जो है वो कब किया गया, यह भी आप लोग मुझे फटाक से कमेंट सेक्शन में बताइएगा। कृष्णा नमस्ते भाई, नमस्ते। चले भाई आगे, तो सेबी जो है वो बिल्कुल करेक्ट आंसर आप सभी का यहाँ पर हो जाता है। तो भाई आप यहाँ से भी देख पा रहे होगे इसको। तो NSE gets finals approval to launch social stock exchange at separate segment, ठीक है भाई। ए अगला कहता है आप लोगों से जरा बताइएगा, अर्जेंटीना ओपन 2023 का टाइटल जो है वो किसने जीता है? काफी लंबे समय बाद इन्होंने कमबैक करा क्योंकि इनको पेट की जो है वो एक इंजरी कह सकते हो या फिर इन्फेक्शन कह सकते हो वो था। तो आते इन्होंने क्या करा गाइस, मार दिया चौका, जो कि ऑस्ट्रेलियन ओपन 2023 का खिताब अपने पास वापस से ले लिया है। तो हु वाज ही गाइस? बहुत बढ़िया, तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? कार्लोस, बिल्कुल करेक्ट आंसर आप सभी का यहाँ पर बन जाएगा। भाई फोटो नहीं लगी है मेरे से, क्वेश्चन ज्यादा थे ना, ये क्वेश्चन बढ़िया है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। कहता है कौन सी ऐसी कंट्री है, है ना, कहाँ की भाई, चलो ठीक है बताते हैं। कहते हैं in which of the sudden dengue attack which country has declared the health emergency. भाई ऐसा कौन सा देश है जिसके अंदर क्या हुआ, डेंगू, डेंगू जाता है तो प्लेटलेट्स गिर जाती है ना, तो डेंगू हो जाने के कारण क्या होता है, इस कंट्री के अंदर क्या लगा दिया जाता है, नेशनल इमरजेंसी जो है वे लगा दी जाती है। अब इसके अंदर क्या होता है कि कुछ ही दिनों के अंदर एक हजार से ऊपर केसेस आप लोगों को देखने के लिए मिलते हैं। एक हजार, एक हजार नहीं, ग्यारह हजार से ज्यादा केसेस आप लोगों को देखने के लिए मिलते हैं, करीबन साढ़े ग्यारह हजार केसेस जो है आप लोगों को देखने के लिए मिलते हैं, और सोलह मौतें जो है वह हो जाती है एट सडन डेंगू की वजह से। तो क्या होते हैं यहाँ पर नेशनल इमरजेंसी जो है वो डिक्लेयर कर दी जाती है पूरे सेंट्रल में, पूरे वेस्टर्न में, पूरे ईस्टर्न के अंदर, ठीक है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? पेरू। क्या हो जाएगा भाई? पेरू जो है वो बिल्कुल करेक्ट आंसर आप सभी का यहाँ पर बन जाएगा, ए बिल्कुल ठीक है। अगला सवाल कहता है हाल ही में पूर्व न्यायमूर्ति एस अब्दुल नाजीर को किस राज्य के नए राज्यपाल के रूप में शपथ जो है वह मिली है, वह दिलाई है? तो कौन ऐसे राज्यपाल हैं, यानी कि कौन से ऐसे राज्य के नए राज्य, ऐसे बोलेंगे कि नए नए राज्यपाल कौन से ऐसे, क्वेश्चन फंबल हो रहा है मेरे से, क्या है कि जस्टिस एस अब्दुल नाजिर जो कि सुप्रीम कोर्ट के क्या रह चुके हैं भाई, जज रह चुके हैं, जस्टिस रह चुके हैं, उनको कौन से राज्य का राज्यपाल जो है वह बनाया गया है? आंध्रा। बहुत बढ़िया गाइस, आंध्रा का नया क्या बनाया गया है? राज्यपाल बनाया गया। हाल ही में यहीं के जो सीएम है, कौन है? जगनमोहन रेड्डी, उनके द्वारा क्या करा गया है? यहाँ की कैपिटल में फेरबदल किया गया है। जरा यहाँ की नई राजधानी का नाम आप सभी मुझे कमेंट सेक्शन में बता दीजिए फटाक से, ठीक है। तो राइट आंसर क्या हो जाता है गाइस इसका? सी। अगला सवाल कहता है हाल ही में भारत और किस देश के बीच में सातवीं वार्षिक रक्षा वार्ता का आयोजन जो है वे किया गया है? अब इस वार्ता जो डिफेंस डायलॉग जो है वे हुई है, तो इससे क्या होगा, दोनों देशों की बायलैटरल एक्सरसाइजेस के बारे में जाना गया है, यानी कि क्या करवाई जाएंगी भाई, सैन्य अभ्यास जो है वे करवाए जाएंगे, सैन्य अभ्यास जो है वे किए जाएंगे, जिससे क्या किया जाएगा, इन दोनों देशों की डिफेंस को स्ट्रॉन्ग किया जाएगा, ठीक। तो बताएंगे गाइस क्या इसका करेक्ट आंसर जो है वे हो जाएगा। वही आज बड़ा लेट कर दिया आपने, कोई बात नहीं, ठीक है। बताएंगे भाई क्या इसका करेक्ट आंसर जो है वे हो जाएगा। तो ईरान नहीं, गलत है ईरान। अरे अभी इसने, हमारे देश ने इसको बसेस भी दिए हैं गाइस। कौन से देश को दिए बसेस? बहुत बढ़िया, पिचहत्तर बसेस दी हैं। तो श्रीलंका हमारा पड़ोसी देश, भाई अपना डिफेंस जो है वो स्ट्रॉन्ग करने के मोटिव से ये कार्य किया गया। भाई फ्रांस नहीं है, इसका आंसर गलत है, ठीक। नेक्स्ट आंसर और सॉरी नेक्स्ट सवाल की तरफ चलते हैं। कहता है हाल ही में तीन दिवसीय एलोरा अजंता राष्ट्रीय महोत्सव कहाँ पर बनाया गया? ये भी क्वेश्चन मैंने आप लोगों को पहले ही बता दिया था, अगर आप मेरे साथ जुड़े हुए हैं, मैं आपको पहले ही बोलती हूँ। तो इससे क्या होगा गाइस, इससे आप लोगों को पहले ही अपडेट मिल जाएगी, जैसे ही मैं पढ़ूंगी वैसे ही आप लोगों तक पहुंचा दूंगी और तुरंत, वरना मुझे क्लास का इंतजार करना पड़ेगा। तो गाइस अजंता एलोरा जो फेस्टिवल है वो कहाँ पर सेलिब्रेट किया गया है और वह कौन सी यूनिवर्सिटी द्वारा सेलिब्रेट किया गया है, ऑर्गेनाइज किया गया है, जरा मुझे बताइएगा, ठीक है। कहाँ पर, कौन सी यूनिवर्सिटी द्वारा? आप सभी इस नाम से बहुत अच्छे से वाकिफ हो, अजंता व अलोरा, ठीक है। औरंगाबाद के अंदर आप लोगों को देखने के लिए मिला है।
ये आप लोगों के आर्ट से, कल्चर से जुड़ा फेस्टिवल है जिसके अंदर डांस वगैरह किया जाएगा। और इसमें सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट कौन से डांस को दी गई है? कथक डांस को दी गई है। कौन से भाई? कथक, जो आप लोगों का कहाँ का डांस है? उत्तर भारत का डांस जो है वो जाता है। दूसरे कौन से डांस को प्रायोरिटी दी जाती है? ओडिसी। ठीक है, तो बताइए जरा मुझको क्या इसका करेक्ट आंसर जाएगा। औरंगाबाद लिखा तो है यहाँ पे, आंसर आप लोग का हो गया, यानी कि मुंबई के अंदर। कहाँ पे? मुंबई, महाराष्ट्र के अंदर। महाराष्ट्र लिख देती हूँ, ज्यादा बेटर है। महाराष्ट्र के अंदर आयोजन जो है वह किया गया है भाई। राजेश, एप्लीकेशन पे मिल जाएगी आपको Abhinay Maths, Abhinay Maths पे मिल जाएगी आप लोगों को एप्लीकेशन पर ये वाली पीडीएफ। अदरवाइज आप यहाँ से भी प्राप्त कर सकते हो टेलीग्राम ग्रुप से। ठीक है, अगले सवाल की तरफ चलते हैं। डी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट कहता है हाल ही में F A T F has cancel the membership of which country. अब ये गाइस क्या कार्य करता है? ये फाइनेंशियल हेल्प करता है। ये एक ऐसा ग्रुप है जो कि निलंबित कर देता है कौन सी कंट्रीज को। जरा मुझे बताइएगा किसको करा इसने निलंबित? रूस को, यूक्रेन को, पाकिस्तान को या फिर इसराइल को? पाकिस्तान को ऑलरेडी कर चुका है। और बताएं, बताइए भाई क्या इसका करेक्ट आंसर जो है वह बन जाएगा क्वेश्चन नंबर 31 का। बताइए जल्दी से कमेंट सेक्शन में। रशिया को निलंबित जो है मैडम वो कर दिया गया है। फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स इसको कहा जाता है। तो किसके बारे में बात कर रहा है गाइस? फाइनेंस के बारे में, मनी के बारे में। मनी लॉन्ड्रिंग एक हम कह सकते हैं ऑर्गेनाइजेशन है जिसने रूस को, रशिया को क्या कर दिया है? बैन कर दिया है। ठीक है, समझ गए। आगे चलते हैं गाइस, आगे क्या आप लोगों से बात करता है। कहता है जरा बताइएगा हाल ही में महानिदेशक गुणवत्ता who has recently taken over the as the director general of the quality assurance. Quality assurance की क्या बात करी जाएगी गाइस? जब कोई सॉफ्टवेयर बनाया जाएगा, ठीक है, जब कोई चीज मैन्युफैक्चर्ड करी जाएगी, चाहे वो कैसी भी चीज है, तो उसकी क्वालिटी के बारे में जांच पड़ताल होती है। तो उसके नए महानिदेशक, नए डायरेक्टर जो है आप लोगों के डायरेक्टर जनरल जो है वो कौन अपॉइंट किए गए हैं? देहरादून के अंदर ये अपॉइंट है गाइस, हमारे ही आर्मी के अंदर। तो जरा मुझे बताइएगा कौन ये व्यक्ति हो जाते हैं जिन्हें अपॉइंट किया गया है भाई। हाँ बहुत बढ़िया बॉन्ड सुमित, क्लास में लेट आए हो बट हाँ अच्छा आंसर देते हुए आए हो। तो आंसर देंगे गाइस, क्या इसका करेक्ट आंसर आप लोगों का यहाँ पर बन जाएगा। बहुत बढ़िया, सी यहाँ पर आता हुआ गिरीश चंद्र मुर्मू। नहीं जाए, नहीं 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 नहीं, गलत है।
अगर हम बात करते हैं राइट आंसर क्या हो जाता है आपका, आर एस रीन जो है वो बिल्कुल करेक्ट आंसर आप सभी का यहाँ पर बन जाएगा। प्रीतम बहुत सुंदर, ए बिल्कुल सही आंसर यहाँ पर आप लोगों का आता हुआ। और बाकी सभी सी आंसर पता नहीं क्या सोच विचार कर दे रहे हैं, मुझे समझ में नहीं आ रहा है। सवाल अगला कहता है आप लोगों से, इन्फोसिस ने रिसेंटली कौन सी कंपनी के साथ पार्टनरशिप कर ली अपने ग्लोब सॉरी क्लाउड एडॉप्शन के लिए? अब क्या होगा गाइस, अगर हम पिछले वर्ष का इनका अनुमान देखें है ना, तो इन्होंने बहुत सारे पैसे जो है एज एन रेवेन्यू जनरेट करा है, यानी कि हम ये कह सकते हैं कि रेवेन्यू जो है वो काफी ज्यादा जनरेट करा है, करीबन 11.2% रेवेन्यू जो है इन्होंने ग्रो करा है। ठीक है, तो अब अगर बात करी जाए ये कौन सी कंपनी इसके साथ इन्फोसिस ने क्या कर दिया, कोलैबोरेट कर दिया है ताकि वह आगे चल के टेक्नोलॉजीज के फील्ड में अपनी चीजों को बेहतर और कर सके। तो माइक्रोसॉफ्ट के साथ करा है भाई, किसके साथ करा है, माइक्रोसॉफ्ट के साथ ये कार्य जो है वे करा गया है। अगर इन्फोसिस की बात करते तो इन्फोसिस का हेडक्वार्टर आप सभी मुझे बताइएगा कहाँ पर हो जाता है। प्लस अगर माइक्रोसॉफ्ट की बात करी जाए आप लोगों से तो माइक्रोसॉफ्ट का मुख्यालय जो है वो कहाँ पर हो जाता है। इन्फोसिस के जब एस्टेब्लिशमेंट करी गई थी तो इसका हेडक्वार्टर था गाइस मुंबई पुणे के अंदर, कहने का मतलब कहाँ है, पुणे में। बट अब इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है ये बताएंगे। माइक्रोसॉफ्ट की बात करी जाए 1975 के अंदर गठन किया जाता है, प्लस इसका हेडक्वार्टर है भाई यूएस के अंदर, कैलिफोर्निया के अंदर। तो इन्फोसिस के बारे में जरा मुझे बताइएगा, बेंगलुरु बहुत ही सुंदर हेड एस्टेब्लिशमेंट भी बता देंगे तो अच्छा लगेगा। बेंगलुरु जो है गाइस इसका हेडक्वार्टर जो है अभी फिलहाल में हो जाता है भाई, ये बिल्कुल ठीक आंसर है। अगला सवाल क्या बोलता है कि who has recently received the best adventure tourism destination award, कौन से राज्य व कौन से केंद्र शासित प्रदेश ने बेस्ट एडवेंचर टूरिज्म अवार्ड को लिया है, और लिया किस लिए गाइस, गुलमर्ग के लिए। किसके लिए लिया है, गुलमर्ग के लिए। गुलमर्ग कहाँ पर है जरा आप लोग मुझे इसके अंदर से बताइएगा। यहाँ पर अभी रिसेंट क्या हुआ है भाई, इन्होंने क्या बनाया, रेस्टोरेंट बनाया अपना, किसका, इग्लू का, इग्लू रेस्टोरेंट भी बनाया जिससे काफी ज्यादा फेमस रहा, काफी ज्यादा टूरिज्म का अट्रैक्शन यहाँ पे बना रहा। That is Jammu and Kashmir. क्या हो जाएगा, जम्मू और कश्मीर, बिल्कुल करेक्ट आंसर आप सभी का यहाँ पर बन जाएगा। ठीक है भाई, बहुत ही बढ़िया। सवाल अगला क्या बात आप लोगों का करता है भाई। नेक्स्ट कहता है आप लोगों से, हाल ही में I A F has developed the data linked communication by which name, यानी कि अगर हम बात कर दें आप लोगों से कि हमारी जो वायु सेना है उसने क्या करा है, उसने एक डिवाइस जो है वो लॉन्च करा है, क्यों, डेटा को एक्सचेंज करने के लिए। अब डेटा को एक्सचेंज करने के लिए यानी कि लिंक बनाने के लिए यानी कि कम्युनिकेशन बनाने के लिए आप लोगों का साइंस एंड टेक्नोलॉजी का सवाल जो है वे हो जाता है। जहां मिसाइल्स, जहां पे ऐसे कार्य किए जाते हैं वो साइंस और टेक्नोलॉजी कवर आप लोगों की होती जाती है। तो बताएंगे कौन सा वह नाम की एक लिंक है, एक नाम की कड़ी है जो आप लोगों को पूछी जाती है। भाई आर्मी लिंक गलत है, वायु सेना की बात हो रही है तुम इंडियन हमारी थल सेना को ऐड कर रहे हो इसके अंदर, कैसे, हाउ, कोलाबोरेशन की बात थोड़ी ना करी है।
यार कैमरा मेरा नहीं था ना, कैमरा ऑफिस वालों का ही था, ठीक है, मेरा होता तो दे देती। मेरा भाई मेरे से कब से मांग रहा है दीदी डीएसएलआर दिला दो, ठीक है। तो एयर लिंक भी कहा जाता है गाइस इसको, और वायु लिंक भी कहा गया है। क्या कहा गया है? वायु लिंक भी आप लोगों का इसको कहा गया है। दोनों नाम से आप लोगों से एग्जामिनर पूछ सकता है, इसका अदर नेम हो जाता है। क्या हो जाता है? अदर नेम जो है वह हो जाता है। भाई किस लिए भेजा है? डेटा को कम्युनिकेट करने के लिए, डेटा के लिए लिंकेज बनाने के लिए, ताकि सिक्योरिटी के साथ चीजों के आगे ट्रांसफर जो है वे हो। अब मुझे बताएंगे हमारे एयरफोर्स के बारे में एक ही एयरफोर्स डे कब बनाया जाता है, ठीक है, गठन कब किया गया और हेडक्वार्टर कहाँ पर है आप लोग का, हमारे इंडियन एयरफोर्स का। गाइज ऐसा ही सवाल और ऐसा ही कार्य एक हमारी अदर गवर्नमेंट ने करा है, वो है उत्तराखंड, ठीक है। तो पहले मैंने बता दिया आप लोगों को, क्योंकि मैंने तो क्वेश्चन पढ़ा ही है कल। कहता है हाल ही में किस राज्य के विधानसभा भर्ती परीक्षाओं में पेपर लीक रोकने के लिए एक विधेयक जो है वो पारित करा है। तो भाई जरा बताइएगा कि कौन सी ऐसी गवर्नमेंट है जिसने विधेयक पारित कर दिया गया है, विधेयक पारित करा है। पहले इस गवर्नमेंट ने क्या करा भाई, पांच लाख जुर्माना लगाया था और एक लाख से लेकर पांच लाख का जुर्माना लगाया था। अब इस गवर्नमेंट ने जो कार्य करा है गाइस, वे क्या करा है, वे बोलती है कि अगर पेपर लीक होता है, जो लीक करवाता है वो जो जुर्माना जो, जो जुर्म करता है उसको क्या किया जाएगा, दस लाख मिनिमम और एक करोड़ तक का जुर्माना भरना पड़ेगा और उसको दस वर्ष की क्या होगी भाई, साल की सजा होगी। तो पेपर लीक जो करते हैं उनके लिए एक दुख खबर है कि अगर तुम अगली बार पकड़े गए तो ये तुम्हारे साथ हो सकता है। तो गुजरात द्वारा किया गया है पक्का, ठीक है, तो गुजरात द्वारा ये कार्य जो है गाइस वह किया गया है भाई। अगला सवाल कहता है आप लोगों की मैनहोल साफ कर, अच्छा मेन होल जो होते हैं गाइस, जो सीवेज होते हैं ना, मेन होल साफ करने के लिए हाल ही में कौन सा राज्य रोबोटिक मेले मेला ढोने वाला एक उपयोग करने वाला पहला राज्य जो है वह बन गया है। जरा बताइएगा इस क्वेश्चन का आंसर जो है वो क्या हो जाएगा। मेन होल साफ करने के लिए रोबोटिक सीवरेज जो है वो लाई गई है, तो कौन लेकर आया, गुजरात, असम, तमिलनाडु या फिर केरला जो है वह इसको लेकर जो है वह आई है। बताएंगे जरा गाइस आप सभी इस क्वेश्चन का आंसर गृह कार्य के अंदर। भाई देखो आपको 37 दिख रहे हैं, बट वन लाइनर को अगर आप काउंट करोगे तो 40 प्लस क्वेश्चंस थे आज की क्लास के। मैंने बोला ही था 40 प्लस बनेंगे और अभी भी कुछ क्वेश्चंस हैं, टाइम ऊपर हो गया बट स्टिल हमारे क्वेश्चन रह गए हैं। उन क्वेश्चंस को हम क्या करेंगे अगले दिन यानी कि कल के दिन उनको कवर करते हुए अपनी क्लास को आगे लेकर चलेंगे। अभी के लिए मुझे दीजिए इजाजत, धन्यवाद, जय हिंद जय भारत। आप लोगों से मिलते हैं कब, कल मिलते हैं और जल्दी आप लोगों के लिए क्लास जो कि आप लोगों की कौन सी क्लास होगी करंट अफेयर की 2022 की ऑर्गेनाइज कर दी जाएगी मेरे द्वारा ना। 2022 का जो भी करंट अफेयर है वो मैं आप लोगों को इस क्लास के अंदर यानी कि मॉर्निंग के स्लॉट के अंदर ही सोच रही हूँ पढ़ा दूँ current affairs, ठीक है। और बाकी गाइस देखो अगर आप ध्यान दोगे ना, मैंने आप लोगों को बहुत सारा कवर करवा रखा है ऑलरेडी। 2022 की स्पोर्ट्स कवर करवा रखी है, स्कीम्स कवर करवा रखी है, आप लोगों को अपॉइंटमेंट्स कवर करवा रखी है, बहुत सारी ऐसी चीजें जो आप लोगों की डायरेक्ट हिट होती हैं वो करंट अफेयर के पॉइंट ऑफ व्यू से मेरे द्वारा क्लियर है, ठीक। तो बाकी आप क्या करेंगे, आप क्लास को शेयर करेंगे और शेयर करने के बाद क्या करेंगे, लाइक भी करेंगे, कमेंट सेक्शन में बताएंगे आपको क्लास कैसी लगी है। बाकी हम वापस से अपने क्लास के रिदम पर वापस से आ जाएंगे। मैम एक शायरी सुना दो, बहुत दिन से आपने शायरी जो है वो नहीं सुनाई है। यार कल पढ़ के आऊंगी शायरी, अभी ढूंढनी पड़ेगी मुझे और मेरी नेक्स्ट क्लास है, कल सुनाती हूँ शायरी, ठीक है। अभी के लिए दीजिए इजाजत, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत हमारे सब, सभी ब्रिलियंट्स को, और क्लास को लाइक कर देना गाइस, है ना।